हेलो स्टूडेंट्स, तो JEE की जो भी स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो काफी अहम रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हम कुछ ऐसी बातों को डिस्कस करेंगे जो अक्सर स्टूडेंट्स अपनी लाइफ में फेस करते हैं लेकिन वो ओवरकम नहीं कर पाते उन चीजों से। तो हम इस पर ही बात करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो फॉर रेगुलर अपडेट्स। तो यहाँ पे हम सबसे पहले JEE एस्पिरेंट की कंडीशन को देखते हैं, फिर चाहे वो इलेवेंथ या ट्वेल्थ का स्टूडेंट हो, तो यहाँ पे वो एक बिल्ली की तरह एक्ट करता है। उसका जो बिहेवियर नेचर होता है ना, वो एक बिल्ली की तरह होता है। वो कंफ्यूज रहता है, उसे समझ नहीं आता है क्या करना है, थोड़ा डरा सा रहता है, एंक्शियस रहता है, परेशान रहता है। लेकिन वो इस कश्मकश में इतना उलझ जाता है कि उसे अपना जो एम है, उसका जो ऑब्जेक्टिव है, क्लैरिटी है, वो उससे काफी दूर निकल जाता है, यानी कि डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आपको लाइफ में क्या चाहिए? लाइफ में चाहिए फोकस, और आपको बिल्ली से शेर बनना है, शेर बनना है, बोल्डली जो आपके चैलेंजेस है उन्हें फेस करना है। तो जब आप ये प्रोसेस में पूरी तरीके से सक्सेसफुल हो जाओगे तो आप पाओगे कि आपका जो ड्रीम है डेफिनेटली आप वहां तक के पहुंच जाओगे। अब पहले समझ लेते हैं कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती है और उनका फिर क्या सॉल्यूशन हम निकाल सकते हैं। तो देखो, जो मोस्टली एस्पिरेंट्स होते हैं वो इन सभी प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं, जैसे कि उनके टेस्ट में काफी कम मार्क्स आते हैं, चाहे फिर वो चैप्टर वाइज टेस्ट हो, डीपीपीज हो, या उनके वीकली टेस्ट हो, या कोई भी टाइप का जो भी टेस्ट दे रहे हैं वो मॉक टेस्ट, उसमें उनके कम मार्क्स आते हैं। और जैसे जैसे उनके जो है सीरियल वाइज जो है कम मार्क्स आते जाते हैं सक्सेसिव टेस्ट में, उस तरीके से उनका मोरल जो है डाउन होने लगता है। फिर जो है वो सेल्फ डाउट में आ जाते हैं, वो अपने पोटेंशियल पर डाउट करने लगते हैं कि क्या वो ये एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्या वो अपने पसंदीदा IIT में पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। तो जिस मोटिवेशन के साथ में उन्होंने अपनी JEE की प्रिपरेशन की शुरुआत की थी वो जो है नीचे जाने लगता है धीरे-धीरे। तो यहाँ पे क्या होता है कि फैमिली और रिलेटिव्स का भी फिर प्रेशर बनता है, उन्हें समझ नहीं आता है स्टूडेंट्स को कि वो किस तरीके से इन सभी चीजों को हैंडल करे। इससे क्या होता है कि स्ट्रेस भी बढ़ता है और एक प्रकार से जो कंपैरिजन किया जाता है ना कि आपके दोस्त आपसे बेटर कर रहे हैं, या आप जब खुद ही देखते हो कि वो आपका फ्रेंड जो है आपसे अच्छे मार्क्स लेकर के आ रहा है, तो आपको जो है खुद ही पे ही जो है डाउट होने लगता है। और ये जो जेलेसी होती है या जो आप खुद की कैपेबिलिटीज पे डाउट करते हो, ये जो है आपके मोरल को और गिराती है। यानी कि पहले ही आप जो है काफी टूटे हुए होते हो और ये जो चीजें होती है एक्सटर्नल फैक्टर्स, ये आपको और तोड़ने का काम करती है। और क्या होता है, जब आप क्लूलेस हो जाते हो ना, तो फिर आपकी प्रिपरेशन काफी हद तक क्या इंपैक्ट होती है, आपके बैकलॉग्स बनने लगते हैं, यानी कि जो आपके सामने चीजें हैं आप उसको भी अच्छे से देख नहीं पाते हो।
और वो जो है एक ऑब्स्टेकल की तरह बन करके आपके आंखों के सामने आ जाती है, यानी कि आपकी आंखों पे पर्दा गिरा देती है। और बैकलॉग्स जैसे जैसे बनते जाते हैं आपको लगता है कि बहुत सारा सिलेबस बचा है, इसको मैं कैसे करूं, और इस तरीके से और प्रॉब्लम्स बढ़ती है। फिर जो है आप रिवीजन के लिए टाइम नहीं निकाल पाते हो और इससे क्या होता है कि कई सारे मेंटल इश्यूज भी होते हैं, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज होते हैं और कभी-कभी अगर मान लीजिए कि कोई बीमारी भी आपको घेर लेती है तो उससे भी जो है आपकी पढ़ाई बुरी तरीके से प्रभावित हो जाती है। फिर जब इतनी चिंता, एंजाइटी होती है तो यहाँ पे नींद नहीं आती है और नींद नहीं आती है, स्लीप साइकिल अगर बिगड़ती है तो ये भी जो है काफी चिंताजनक हो जाता है। और ऐसे कई सारे पर्सनल रीजंस या इश्यूज हो सकते हैं जो कि अक्सर स्टूडेंट्स को घेरते हैं। होता है कि यहाँ पे कई सारी चीजें एक साथ भी काम करती है और कुछ-कुछ स्टूडेंट्स के साथ ऐसा भी होता है कि उनको जो है इक्का या दुक्का चीजें फेस करने को मिलती है। लेकिन अगर आपको इसमें से कोई भी चीज हो रही है तो ये डेफिनेटली जो है आपके लिए काफी चैलेंजिंग होता है। लेकिन क्या इस चीज से बाहर निकला जा सकता है? तो डेफिनेटली यस। कई स्टूडेंट्स होते हैं जो कि इन चीजों को ओवरकम करके सक्सेस की एक नई परिभाषा लिखते हैं। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, you don't lose until you decide to lose. इसका मतलब है कि आपको गिव अप नहीं करना है। जब भी आप सोच लेते हो कि आपने तो हार मान ली है, है ना, तो आप फिर जो है एक्चुअल में भी हार जाते हो। लेकिन याद रखना दोस्त, तब तक के हारे नहीं हो जब तक के आपने हार नहीं मानी है, जब तक के आपने अपने हथियार नहीं डाले हैं, जब तक के आपने गिव अप नहीं किया है। तो तब तक के आपका गेम चलता रहेगा, तब तक के आप सर्वाइव करते रहोगे, गेम में बने रहोगे एंड डेफिनेटली वहां पे भी आपके पास में चांसेस होंगे। फिर भले ही हो सकता है कि आपके पास में अभी छह महीने हो या एक साल हो या दो साल हो, तो जितना भी टाइम रह गया है उसमें ये सोच करके चलो कि आपको अपना बेस्ट देना है। अभी तक के जो हो गया है उसको जो है अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है, बल्कि और अच्छे से ये सोचना है और ये ठान लेना है कि आप डेफिनेटली यहां से और अच्छा करोगे और प्रैक्टिस करोगे और मॉक टेस्ट लगाओगे और डीपीपीस की प्रैक्टिस करोगे और रिवाइज करोगे, क्वेश्चन सॉल्विंग पर ध्यान दोगे। जब इन चीजों को करोगे तो डेफिनेटली यहां से भी जो है काफी अच्छा कर लोगे। जो बचे हुए टाइम है उसको बेस्ट वे में यूटिलाइज करना है। फिर अगला पॉइंट है कि आपको रिग्रेट बिल्कुल भी नहीं करना है, अपने बारे में सोचना है और इस तरीके से खुद को इस पोजीशन में भी मत डालो कि बाद में जो है आपको ये चीज का मलाल रह जाए कि काश जो है आप उस समय पढ़ लेते। इसलिए ये जो भी समय है बहुमूल्य समय है, इसका अच्छे से उपयोग करो, अच्छे से मन लगा करके पढ़ाई करो। आपके पास में अभी भी जो रिसोर्सेस है, अभी भी जो टाइम है, डेफिनेटली आप जो है उसको बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो। अपने ऊपर विश्वास करो, आपको आगे बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता है और ये मलाल आपका आखिरी में नहीं रहना चाहिए। इसलिए जो अभी टाइम है उसको बेस्ट वे में यूटिलाइज कर लो, ठीक है। इसलिए जो अभी समय है उसके लिए आपको अपना एक बेस्ट अटेम्प्ट देना है, अपनी तरफ से 200% एफर्ट्स लगाने हैं। भले ही आपके सामने जो भी टास्क है वो कितना भी चैलेंजिंग है, बड़े भले ही चीजें समझ में नहीं आ रही है, आप कोशिश करो, एक बार और कोशिश करो, समझो कैसे नहीं समझ में आ रहा है उसका वन शॉट वीडियोस देखो, दूसरी बुक से रेफर करो, क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है।
डेफिनेटली समझ में आएगा और अगर कभी डाउट रहता है तो अपने टीचर्स से पूछो। तो इस तरीके से जो है आपको हिट एंड ट्रायल करते रहना पड़ेगा, नई नई चीजें एक्सपेरिमेंट करनी पड़ेगी, अपनी पढ़ाई में इनोवेशन लाना पड़ेगा और जब आप नए डायमेंशन से सोचोगे और प्रैक्टिस करोगे और अधिक मेहनत करोगे तो डेफिनेटली आपको आगे बढ़ने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। और ये जितने भी डिस्ट्रैक्शंस है और जितनी भी नर्वसनेस आ रही है ना, ये सभी जो है फट से छूमंतर हो जाएंगी, ठीक है। आपका एक जो कमिटमेंट है, हार्ड वर्क है जो आप डिसिप्लिन के साथ में करोगे और साथ ही साथ जो कंसिस्टेंसी है, यही जो है अल्टीमेटली आपके फाइनल सिलेक्शन को डिसाइड करने वाली है। ये बात आप अपने दिमाग में घुसा लो, क्योंकि ये चीज है कि आप अगर मेहनत करोगे एक कमिटमेंट के साथ में, एक वादा करोगे खुद से कि आपको यहाँ पे IIT में जाना है या एनआईटी में जाना है या जो आपका मन पसंदीदा इंजीनियरिंग कॉलेज है वहां पे अगर आपको एडमिशन लेना है, तो आपको एक कमिटमेंट खुद से अभी से करना पड़ेगा और उसके साथ में आपको अपनी मेहनत शुरू करनी पड़ेगी और पूरे फोकस, पूरे डिसिप्लिन के साथ में पढ़ाई शुरू कर देना, क्योंकि जब आप इस तरीके से पढ़ाई करोगे, एक कंसिस्टेंसी ले आओगे अपनी पढ़ाई में, तो डेफिनेटली आप जो है आपके सिलेक्शन की रास्ते पे जो है काफी करीब आ जाओगे। इसलिए इस बात का जो है आपको पूरा ध्यान रखना है, ठीक है। और अब आखिरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो आप चाह रहे हो वो डेफिनेटली आप हासिल कर लोगे। बस खुद के अंदर विश्वास रखना है, आत्मविश्वास को नीचे नहीं गिरने देना है। अभी भी जो समय है खुद पर विश्वास करो और आगे बढ़ो, प्रयास करो, लगातार मेहनत करो, निरंतरता के साथ में आगे बढ़ना है, ठीक है। पीछे मुड़ करके नहीं देखना, ये नहीं सोचना है कि अरे मेरा इतना सारा रह गया है या इतनी सारी चीजें जो है मेरे ऊपर हावी हो रही है, इतने सारे चैलेंजेस है, मेरी लाइफ में प्रॉब्लम्स है। अरे ये सोचो ना कि आप अकेले तो हो नहीं, कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि सिमिलर प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो कि रास्ता बना लेते हैं, ठीक है। एक बात याद रखना कि रास्ता जो है आपको बना बनाया नहीं मिलता है, इसे आप खुद बनाते हो। इसलिए अभी से लग जाओ, जो भी चीज आपको लग रही है डिफिकल्ट उसका सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करो, एक कदम आगे बढ़ाओ, डेफिनेटली लाइफ जो है आपकी तरफ एक और कदम बढ़ाएंगी और इससे जो है आप अपने गोल की तरफ जो है काफी जल्दी पहुंच जाओगे। उम्मीद करते हैं कि आज आपको काफी चीजें समझ में आई होंगी। ये वही अनटोल्ड TRUTH था जो कि कई स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है, लेकिन जो इस राज को जो है जान लेते हैं और इस पर काम कर लेते हैं वो जो है अपना सिलेक्शन यहाँ पर निर्धारित कर लेते हैं। समझ में आ गया होगा। हम ऐसे ही लगातार आपके लिए वीडियोस लाएंगे अपने चैनल पर, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आया लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें and keep preparing and keep watching. Thank you, God bless you.